दोस्तों, स्वागत है फिर से एक नए वीडियो में। तो दोस्तों, आज से पाँच दिन पहले से एक मिशन वर्दी बैच या मिशन वर्दी का जुनून जो भी कहिए, वह व्हाट्सएप पर उसका सेट प्रैक्टिस चलता है और उसी का आज हम लोग डिस्कशन पहले सेट का देखेंगे। तो आज से आप लोग को रोज़ दिन Bihar police ka practice set मिलेगा, क्योंकि Bihar police ka exam का डेट निकल चुका है अगस्त महीने के पहले सप्ताह में, ठीक है, पहले सप्ताह से शुरू हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों, आज हम लोग Bihar police practice set नम 2024 के लिए देखेंगे। और अगर आप लोग भी इस टेस्ट सीरीज में ज्वाइन होना चाहते हैं तो व्हाट्सएप पर आप लोग मैसेज करिएगा या वीडियो में भी कमेंट, वीडियो के कमेंट बॉक्स में भी मैसेज करिएगा, वहां से आप लोग को जोड़ दिया जाएगा। और यह जो जितना भी प्रश्न होगा पिछले साल के जो 2023 में Bihar police का जो एग्जाम हुआ था उसी पर आधारित यह सभी सवाल रहेंगे और बहुत ही बढ़िया यह practice set है। आप लोग को इसका pdf टेलीग्राम पर दे दिया जाएगा, ठीक है। और डेली इसका प्रैक-, डेली जो practice set होता है इसका फुल डिस्कशन के साथ आपको वीडियो आएगा, मैथ्स वगैरह इसमें भी रहेंगे और करंट अफेयर्स भी रहेगा। तो चलिए दोस्तों, आज शुरू करते हैं पहले practice set. चलिए दोस्तों, तो पहला प्रश्न आप लोग के सामने है कि नालंदा का प्राचीन विश्वविद्यालय किस वंश के द्वारा बनवाया गया था। पहला प्रश्न है कि नालंदा का जो प्राचीन विश्वविद्यालय है किस वंश के द्वारा बनवाया गया था। तो दोस्तों आप जानते हैं कि नालंदा विश्वविद्यालय का स्थापना कुमार गुप्त प्रथम के द्वारा बनवाया गया था। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, गुप्त वंश के द्वारा बनवाया गया था। आपसे पूछे कि नालंदा विश्वविद्यालय को विनाश किसने कर दिया, बर्बाद किसने कर दिया, तो बख्तियार खिलजी ने कर दिया, कर दिया था, जो कुतुबुद्दीन ऐबक का सेनापति था। ये भी बात याद रखिएगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि इनमें से त्रिपिटक क्या है। त्रिपिटक, तो इनमें से आपको बताना है कि त्रिपिटक क्या है। तो आप जानते हैं कि जो त्रिपिटक है यह बौद्ध धर्म से संबंधित है, इसमें बुद्ध के उपदेशों का संग्रह दिया गया है। बुद्ध के उपदेशों का संग्रह है, जो इसका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि भारत में सूफी संत जाने जाते हैं। भारत में जो सूफी संत है किसके नाम से जाने जाते हैं, ईसाई संत के, कि मुस्लिम संत के, कि हिंदू संत के, कि बौद्ध संत के। तो इसका जो सही उत्तर हो जाएगा मुस्लिम संत के नाम से जाने जाते हैं भारत में सूफी। नेक्स्ट प्रश्न है कि निम्न को कालक्रम के अनुसार व्यवस्थित करना है। गांधी जी का भारत में वापसी, तो भा-, गांधी जी देखिए च-, पढ़ते चलते हैं। गांधी जी अठारह सौ तिरानवे में दक्षिण अफ्रीका गए थे अब्दुल्ला सेठ के कारोबार को देख करने के लिए। लखनऊ समझौता, लखनऊ समझौता 1916 में हुआ था। प्रथम विश्व युद्ध 1914 से 18 में हुआ था। चंपारण सत्याग्रह उन्नीस, 1917 में महात्मा गांधी के द्वारा हुआ था तीन कठिया कानून के विरुद्ध में। तो आपसे इसको बताना है कि इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा। तो सबसे पहले आपका इसमें लखनऊ समझौता हो जाएगा।
नहीं, इसमें से आपका कह रहा है क्या कि प्रथम विश्व युद्ध। देखिए प्रथम विश्व युद्ध 1914 से 1918 में हुआ था, चंपारण सत्याग्रह 1917 में हुआ था, लखनऊ समझौता 1916 में हुआ था और गांधी जी की वापसी 1915 में हुआ था। ठीक है, 9 जनवरी को उसी के उपलक्ष्य में भारत में प्रवासी भारतीय दिवस मनाया जाता है। ठीक है, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, पहले 3 होगा, ठीक है, उसके बाद 1 होगा, उसके बाद 2 होगा, तब 4 होगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट प्रश्न है कि भारतीय जनसंघ के संस्थापक कौन थे? भारतीय जनसंघ के संस्थापक, संस्थापक कौन थे? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा श्यामा प्रसाद मुखर्जी। श्यामा प्रसाद मुखर्जी के द्वारा भारतीय जनसंघ का स्थापना किया गया था। नेक्स्ट प्रश्न है कि सर्वप्रथम यूरोपियन व्यापारी जो हिंद चीन आए थे, सर्वप्रथम यूरोपियन व्यापारी जो हिंद चीन आए थे कौन थे? तो यह पुर्तगाली थे। सबसे पहले आए और सबसे बाद में गए थे। और पुर्तगाली ने ही भारत में समुद्री मार्ग से भारत की खोज की थी। ये एक क्वेश्चन अच्छा है जो पुर्तगाली में वास्को डी गामा 20 मई चौदह सौ अंठानवे को भारत आया था। उस समय केरल के कालीकट पर उतरा था तो जमोरिन, राजा जमोरिन ने उसका स्वागत किया था। नेक्स्ट प्रश्न है कि डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के विषय में निम्नलिखित में से क्या सत्य है? क्वेश्चन आपको पूरा पढ़ना है, इसमें से पूछ रहे हैं क्या सत्य है। तो इन्होंने, उन्होंने बहिष-, बहिष्कृत हितकारिणी सभा की स्थापना की थी, सही है। उनका देहांत 1956 में हो गया था, ये भी सही है। उन्होंने मूक नायक का प्रकाशन किया था, तो मूक नायक का प्रकाशन नहीं किया था, तो इसमें से इसका क्या उत्तर हो जाएगा? उपयुक्त में से एक से अधिक इसका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि चंपारण नील आंदोलन के दौरान महात्मा गांधी के साथ कौन थे? चंपारण नील आंदोलन के साथ महात्मा गांधी के साथ कौन कौन थे? तो महादेव देसाई, जेबी कृपलानी, नरहरि पारिख, उपयुक्त में से सभी, तो यह सभी इनके साथ थे। और चंपारण नील जो आंदोलन हुआ था, राजकुमार शुक्ल इनको आमंत्रित किए थे कि बिहार आइए और बिहार के बिहार वासियों का समस्या का समाधान करिए। ठीक है, अगर आपसे क्वेश्चन पूछे कि जब चंपारण नील आंदोलन सत्याग्रह जो हो रहा था तो इनका विरोध कौन किया था, तो एनजी रंगा इनका विरोध किए थे। नेक्स्ट प्रश्न है कि कार्ल मार्क्स किस देश के थे? कार्ल मार्क्स, तो कार्ल मार्क्स यह एक जर्मनी देश के चिंतक थे, जर्मन चिंतक थे। इन्होंने ही कहा था कि दुनिया के मजदूरों एक हो जाओ और जो धर्म है अफीम के समान है, ये भी इन्होंने कहा था। नेक्स्ट प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन से अजैव घटक है, आपको बताना है इसमें से कौन अजैव घटक इसमें से आपको बताना है। तो चट्टान, पौधे, मिट्टी, तो अजैव घटक में चट्टान आ जाएगा और मिट्टी आ जाएगा, तो ऑप्शन नंबर इसका सी उत्तर सही हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि वन संरक्षण के संदर्भ में नौदन्य आंदोलन उन्नीस सौ चौरासी में किसके द्वारा शुरू किया गया था? नौदन्य आंदोलन आपसे पूछेगा कि नौदन्य आंदोलन वन संरक्षण के संदर्भ में किसने शुरू किया था, तो यह शुरू किया गया था वंदना शिवा के द्वारा, वंदना शिवा के द्वारा।
नेक्स्ट प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस वर्ष में ब्रिटिश सरकार के द्वारा वन्य पक्षी और पशु संरक्षण अधिनियम लागू किया गया था? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों। तो यह शुरू किया गया था 1912 ईस्वी में, 1912 ईस्वी में यह शुरू किया गया था। नेक्स्ट प्रश्न है कि निम्नलिखित में कौन सा कलाकार शास्त्रीय गायन से संबंधित है? शास्त्रीय गायन से संबंधित आपको बताना है। तो इसमें से पंडित रविशंकर, बिरजू महाराज, किशन महाराज, पंडित जसराज जो है ना शास्त्रीय गायन से संबंधित, इसका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि भारत का राष्ट्रीय कैलेंडर किस पर आधारित है? तो जो भारत का राष्ट्रीय कैलेंडर है वह यह हो जाएगा ग्रेगोरियन कैलेंडर पर आधारित है। ग्रेगोरियन कैलेंडर पर आधारित इसका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि जल्लीकट्टू सांडों की लड़ाई किस राज्य से संबंधित है? जल्लीकट्टू, तो जो जल्लीकट्टू होता है ना यह आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु में होता है। कहाँ होता है? तमिलनाडु में होता है। तमिलनाडु राज्य में यह जल्लीकट्टू सांडों की लड़ाई होती है। तो इसका सही उत्तर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा तमिलनाडु। नेक्स्ट प्रश्न है कि धमाल, धमाल लोक नृत्य किससे संबंधित है, यानी किस राज्य से है? ऑप्शन है जम्मू कश्मीर, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश और महाराष्ट्र। तो जो धमाल है ना, धमाल यह हरियाणा राज्य से संबंधित है। वहीं पर आपको धमान कहे था, धमान, धमान कहे ना तो यह हिमाचल प्रदेश का हो जाएगा। धमान, धमानी, ठीक है, ये सब हिमाचल प्रदेश का, लेकिन धमाल यह हो जाएगा आपका हरियाणा राज्य का। नेक्स्ट प्रश्न है कि संविधान के अनुच्छेद, संविधान के अनुच्छेद तीन सौ बावन के अंतर्गत आपातकाल में भी कौन सा मौलिक अधिकार निलंबित नहीं किया जा सकता है? तो यह जीवन जीने का जो अधिकार होता है, जीवन जीने का अधिकार, इसको निलंबित नहीं किया जा सकता है, जबकि समानता, भाषण एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, संवैधानिक उपचार का अधिकार, यह सभी खत्म कर दिया जाता है। नेक्स्ट प्रश्न है कि एक नागरिक के मौलिक कर्तव्यों में शामिल क्या-क्या है? एक नागरिक के मौलिक कर्तव्य में क्या-क्या शामिल है? तो इसका जो सही उत्तर हो जाएगा संविधान, राष्ट्रीय ध्वज एवं राष्ट्रीय उद्गीत के प्रति श्रद्धा। ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर हो जाएगा। और मौलिक कर्तव्य मौलिक कर्तव्यों की संख्या वर्तमान में ग्यारह है, ठीक है। और आपसे पूछे कि मौलिक कर्तव्य संविधान में बयालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर में सरदार स्वर्ण सिंह समिति के सिफारिश पर इसको लागू किया गया था और यह रूस देश के संविधान से लिया गया है, रूस देश के संविधान से इसको ग्रहण किया गया है। और मौलिक कर्तव्य अनुच्छेद आपका इक्यावन के क में है, इक्यावन के क में है। नेक्स्ट प्रश्न है कि भारत में पंचायती राज संस्थान अपने कोष मुख्यतः प्राप्त किससे करते हैं? जो इसको कोष मिलता है, पैसा वगैरह मिलता है, किससे प्राप्त करते हैं? तो यह प्राप्त करता है सरकारी अनुदानों से करता है, सरकारी अनुदानों से करता है। नेक्स्ट प्रश्न है कि भारत में सामुदायिक विकास कार्यक्रम कब शुरू किया गया था? तो भारत में जो सामुदायिक विकास कार्यक्रम या महात्मा गांधी की ही देन थी, इसको 2 अक्टूबर उन्नीस सौ बावन में शुरू किया गया। नेक्स्ट प्रश्न है कि राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों के निम्नलिखित अनुच्छेदों में से कौन सा अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा से संबंधित है? तो आप जानते हैं कि राज्य का नीति निर्देशक तत्व तो आयरलैंड से लिया गया है भारत में, या कल्याणकारी राज्य की व्यवस्था करता है भारत में, और या 36 से इक्यावन अनुच्छेद में। तो आप जानते हैं कि 36 से इक्यावन है तो ऑप्शन देख लीजिए, इसी में से कोई होगा। तो अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा से संबंधित आपको पूछ रहा है तो अनुच्छेद इसका ए हो जाएगा, एक अनुच्छेद इक्यावन, ऑप्शन ए हो जाएगा इसका। नेक्स्ट प्रश्न है कि भारत में प्रधानमंत्री के कार्यकाल की अवधि कितनी है? तो भारत में प्रधानमंत्री के कार्यकाल की जो अवधि है वह इसका जो सही उत्तर हो जाएगा, जब तक प्रधानमंत्री लोकसभा का विश्वास प्राप्त किए रहता है तब तक उसका कार्यकाल रहता है, नहीं तो खत्म हो जाता है। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न है कि जब प्रधानमंत्री, सॉरी, नेक्स्ट प्रश्न है कि राज्य के नीति निर्देशक तत्व प्रत्यक्षता संबंधित है, तो राज्य का जो नीति निर्देशक तत्व है ना किससे संबंधित है? तो यह हो जाएगा प्रस्तावना से है, प्रस्तावना से संबंधित है। नेक्स्ट प्रश्न है कि आरटीआई राइट टू इंफॉर्मेशन सूचना का अधिकार कानून निम्नलिखित में से किस वर्ष प्रभावी हुआ था? तो यह हो जाएगा 2005 से। कौन राज्य से? तो राजस्थान राज्य से हुआ था, राजस्थान राज्य से यह प्रभावी हुआ था सूचना का अधिकार। नेक्स्ट प्रश्न है किस कंपनी के द्वारा ऑनलाइन स्कैम कवच लॉन्च किया गया है, किससे बचने के लिए हाल ही में डीजी किया गया है? मतलब ऑनलाइन स्कैम जो कवच लॉन्च किया गया है किससे, किस कंपनी ने किया है? ठीक है, तो यह किया गया है गूगल के द्वारा, गूगल के द्वारा स्कैम कवच लॉन्च किया गया है। नेक्स्ट प्रश्न है कि कैटालिन कारिको और ड्रू विस्मैन को किस क्षेत्र में वर्ष 2023 का नोबेल पुरस्कार दिया गया है? तो यह दिया गया है चिकित्सा के क्षेत्र में। कैटालिन कारिको और ड्रू, ड्रू विस्मैन को चिकित्सा मेडिसिन के क्षेत्र में 2023 का नोबेल पुरस्कार दिया गया है। नोबेल पुरस्कार 2001 से दिया जा रहा है, सॉरी नोबेल पुरस्कार 1901 ईस्वी से दिया जा रहा है, 1901 ईस्वी से दिया जा रहा है। नेक्स्ट प्रश्न है कि मिशन चंद्रयान 3 पर गतिविधि आधारित वेब पोर्टल अपना चंद्रयान किसने लॉन्च किया है? अपना चंद्रयान किसने लॉन्च किया है? तो यह किया गया है धर्मेंद्र प्रधान के द्वारा, धर्मेंद्र प्रधान के द्वारा अपना चंद्रयान लॉन्च किया गया है। नेक्स्ट प्रश्न है कि पंजाब सरकार ने राज्य को पूरी तरह से नशा मुक्त बनाने के लिए कौन सी पहल की शुरुआत की है? तो पंजाब सरकार के द्वारा, पंजाब सरकार के द्वारा होप इनिशिएटिव, होप इनिशिएटिव यह एक पहल शुरुआत की गई है पंजाब सरकार के द्वारा। नेक्स्ट प्रश्न है कि वनडे क्रिकेट इतिहास में 300 छक्का लगाने वाले पहले भारतीय बल्लेबाज कौन बन गए हैं? तो यह बन गए हैं रोहित शर्मा, रोहित शर्मा। नेक्स्ट प्रश्न है कारगिल विजय दिवस किस तिथि को या किस तारीख को मनाया जाता है? तो यह मनाया जाता है 26 जुलाई को, और कब हुआ था? तो 1999 में हुआ था।
नेक्स्ट प्रश्न है कि आकार और समुद्र में समाहित समाहित होने वाली जल राशि के अनुसार कौन सी नदी सर्वाधिक बड़ी नदी है? तो आकार और समुद्र में समाहित होने वाली जल राशि के अनुसार कौन सी नदी सर्वाधिक बड़ी नदी है? तो यह हो जाएगा आपका अमेजन नदी, अमेजन हो जाएगा, अमेजन नदी इसका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि पृथ्वी की भूमध्यरेखीय व्यास किलोमीटर में बताना है। तो पृथ्वी की भूमध्यरेखीय व्यास जो है यह इसका जो सही उत्तर हो जाएगा यूं कहें तो बारह हजार सात सौ छप्पन किलोमीटर। और विषुवतीय व्यास और भूमध्य व्यास में आपका बयालीस किलोमीटर का अंतर है, याद रखिएगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि संगमरमर इनमें से कौन से चट्टान है, यानी संगमरमर कौन से चट्टान का उदाहरण है? सी एस सी ओ थ्री इसका फॉर्मूला होता है, तो यह हो जाएगा आपका कायांतरित चट्टान का उदाहरण है या कायांतरित चट्टान है ये कहिए। नेक्स्ट प्रश्न है कि पृथ्वी का निकटतम ग्रह कौन सा है? तो पृथ्वी का निकटतम ग्रह हो जाएगा शुक्र हो जाएगा, और सबसे चमकीला ग्रह, सबसे गर्म ग्रह भी शुक्र हो जाएगा। पृथ्वी का भगिनी ग्रह भी शुक्र को कहा जाता है, जबकि बुध या सूर्य से सबसे नजदीक ग्रह है, सूर्य से सबसे नजदीक ग्रह है। नेक्स्ट प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा ज्वालामुखी क्षेत्र दस हजार धुआओं की घाटी के नाम से जाना जाता है? तो दस हजार धुआओं की घाटी के नाम से कटमई को जाना जाता है, कटमई को जाना जाता है। और एटना ज्वालामुखी या कहाँ है? इटली में है। नेक्स्ट प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किसमें तापमान साल भर में 10 डिग्री से ऊपर वृद्धि नहीं करता है? ऑप्शन है महाद्वीपीय जलवायु, टुंड्रा जलवायु, भूमध्य जलवायु और टैगा जलवायु। तो यह हो जाएगा टुंड्रा जलवायु, इसका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि विश्व की सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला कौन सा है? तो विश्व की सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला का नाम है एंडीज पर्वत श्रृंखला, एंडीज इसका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि श्रीशैलम परियोजना किस नदी पर बना है? श्रीशैलम परियोजना किस नदी पर बना है? तो हो जाएगा कृष्णा नदी पर बना है, कृष्णा नदी पर बना है। नेक्स्ट प्रश्न है कि मोबाइल सिम कार्ड में सिम का अर्थ क्या है? मोबाइल सिम कार्ड में सिम का अर्थ क्या होता है? तो यह हो जाएगा सब्सक्राइबर आइडेंटिटी मॉड्यूल, इसका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि भाषा विकास का सिद्धांत किसने दिया था? भाषा विकास का सिद्धांत साइकोलॉजी टाइप का भी क्वेश्चन एक दो आपको Bihar police में पूछता है दोस्तों, तो इसको आपको याद करना पड़ेगा, लिख के रखना पड़ेगा, इसको याद करते रहना होगा। तो भाषा विकास का सिद्धांत यह चॉम्स्की के द्वारा दिया गया था, चॉम्स्की के द्वारा भाषा विकास का सिद्धांत दिया गया था। नेक्स्ट प्रश्न है कि भारतीय वायुसेना का आदर्श वाक्य निम्नलिखित में से कौन सा है? तो भारतीय वायुसेना का आदर्श वाक्य जो है यह इसका जो सही उत्तर हो जाएगा touching the sky with glory. और भारतीय वायुसेना दिवस 8 अक्टूबर को मनाया जाता है।
नेक्स्ट प्रश्न है कि पुलित्जर पुरस्कार का संबंध किस देश से है? पुलित्जर पुरस्कार का संबंध किस देश से है? तो यह हो जाएगा अमेरिका देश, यूएसए से है। पुलित्जर पुरस्कार अमेरिका देश से इसका संबंध है और पुलित्जर पुरस्कार आर्किटेक्चर के क्षेत्र में दिया जाता है। नेक्स्ट प्रश्न है कि निम्नलिखित में से एमनेस्टी इंटरनेशनल क्या है? तो एमनेस्टी इंटरनेशनल का मुख्यालय लंदन में है। यह एक प्रकार का मानवाधिकार संगठन है। क्या है? एक प्रकार का मानवाधिकार संगठन है। नेक्स्ट प्रश्न है कि मोडवैट, मोडवैट क्या है? मोडवैट जो है यह हो जाएगा उत्पाद कर, उत्पाद कर मोडवैट होता है। नेक्स्ट प्रश्न है कि भारत में पंचवर्षीय योजनाओं की रूपरेखा कौन तैयार करता है? भारत में पंचवर्षीय योजनाओं की रूपरेखा तैयार करने के लिए कौन उत्तरदायी है? तो इसका जो सही उत्तर हो जाएगा योजना आयोग। और भारत में पंचवर्षीय योजना 2017 में इसको खत्म कर दिया गया था। बारहवीं पंचवर्षीय योजना जो 12 से 17 तक था, लेकिन उसको 15 में ही खत्म कर दिया गया। उसके जगह पर नीति आयोग लाया गया। 1 जनवरी 2015 को इसका स्थापना किया गया। नीति का जो फुल फॉर्म होता है national institute transforming for India होता है, ठीक है। ये भारत में थिंक टैंक के रूप में काम करता है। और इसका जो सही उत्तर हो जाएगा योजना आयोग, पंचवर्षीय योजना का। अगर कहेगा कि अंतिम रूप से कौन हो जाएगा तो राष्ट्रीय विकास परिषद। इसका स्थापना 6 अगस्त उन्नीस सौ बावन को हुआ था। नेक्स्ट प्रश्न है कि एशिया का सबसे पुराना स्टॉक एक्सचेंज कौन सा है? तो एशिया का सबसे पुराना स्टॉक एक्सचेंज हो जाएगा Mumbai stock exchange. Mumbai stock exchange Asia का सबसे पुराना स्टॉक एक्सचेंज है। और आपसे पूछे कि सबसे पहले स्टॉक एक्सचेंज किस देश में शुरू हुआ था, तो यह नीदरलैंड में, स्कॉटलैंड में हुआ था, स्कॉटलैंड में। नेक्स्ट प्रश्न है कि ग्रामीण बैंक का संस्थापक कौन था? ग्रामीण बैंक का संस्थापक कौन था? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा मोहम्मद यूनुस। मोहम्मद यूनुस के द्वारा ग्रामीण बैंक का स्थापना किया गया था। नेक्स्ट प्रश्न है कि आयात और निर्यात पर लगने वाला जो कर होता है उसको क्या कहते हैं? तो आयात और निर्यात पर जो कर लगता है उसको सीमा शुल्क बोलते हैं। क्या बोलते हैं? सीमा शुल्क बोलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है कि वह दर जिस पर बैंक भारतीय रिजर्व बैंक को ऋण देता है, यानी आरबीआई को देता है, उसको क्या बोलते हैं? तो जो दर जिस पर दूसरा बैंक आरबीआई को जो लोन देता है ना, ऋण देता है, उसको रिवर्स रेपो रेट कहते हैं। और आरबीआई जिस रेट पर बैंक को दूसरे बैंकों को देता है उसको रेपो रेट कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न है कि इनमें से किसने कहा था कि भारतीय न्यायपालिका विलासी मुकदमेबाजी से ग्रस्ती है? किसने कहा था कि भारतीय जो न्यायपालिका है विलासी मुकदमेबाजी से ग्रसित है? तो यह कहा गया था एन वी रमना के द्वारा, एन वी रमना के द्वारा। नेक्स्ट प्रश्न है कि मैक संख्या का उपयोग किसकी चाल निर्धारण करने में किया जाता है? तो मैक संख्या का जो उपयोग होता है वह विमान के लिए किया जाता है। विमान का चाल निर्धारण करने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है।
नेक्स्ट प्रश्न है कि पृथ्वी तल से किसी वस्तु का पलायन वेग निम्नलिखित पर निर्भर करता है। तो पृथ्वी तल से वस्तु का जो पलायन वेग किस पर निर्भर करता है? तो यह करता है प्रक्षेपण किए जाने के स्थान पर निर्भर करता है। और पृथ्वी तल पर पलायन वेग का मान ग्यारह दशमलव दो किलोमीटर प्रति सेकेंड होता है। और पलायन वेग उस वेग को कहते हैं जिस वेग से किसी वस्तु को फेंकते हैं तो वह पृथ्वी का जो क्षेत्र होता है उसको पार कर जाता है, फिर उसके क्षेत्र में नहीं आता है, उसी को पलायन वेग कहते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है कि पाँच डिग्री फारेनहाइट को अगर केल्विन स्केल में बदलेंगे तो क्या होगा? तो पाँच डिग्री फारेनहाइट को केल्विन स्केल में आपको बदलना है तो ये इसका जो सही उत्तर हो जाएगा दो सौ अंठावन केल्विन हो जाएगा। दोस्तों एक फॉर्मूला याद रखिएगा, सी बटा पाँच बराबर एफ माइनस बत्तीस बटा नौ बराबर के माइनस दो सौ तिहत्तर बटा पाँच। ठीक है दोस्तों, तो पाँच डिग्री फारेनहाइट है तो यहाँ से आप उसको बना लीजिएगा, इसका, इसका उत्तर हो जाएगा दो सौ अंठावन केल्विन। नेक्स्ट प्रश्न है कि प्रकाश किस रूप में व्यवहार करता है, कण के रूप में अथवा तरंग के रूप में? तो जो प्रकाश होता है वह कण और तरंग दोनों के रूप में काम करता है और व्यवहार करता है। नेक्स्ट प्रश्न है कि प्रकाश का वेग किलोमीटर पर सेकंड में कितना होता है? तो प्रकाश का जो वेग होता है तीन गुना दस के पावर आठ मीटर प्रति सेकंड होता है। आपसे पूछ रहा है किलोमीटर में, तो किलोमीटर में आपका क्या होगा, तीन घट जाएगा तो हो जाएगा तीन गुना दस के पावर पाँच किलोमीटर पर सेकेंड। नेक्स्ट प्रश्न है कि प्रिज्म द्वारा सफेद प्रकाश के परिक्षेपण में कौन सा रंग अधिकतम विचलित होता है? प्रिज्म द्वारा सफेद प्रकाश के परिक्षेपण में कौन सा रंग अधिकतम विचलन होता है या विचलित होता है? तो यह आपका बैंगनी रंग होता है, बैंगनी रंग। नेक्स्ट प्रश्न है कि निर्जलीकरण में कौन वस्तुतः थोड़ा कम हो जाती है? तो निर्जलीकरण में, डिहाइड्रेशन में पानी और सोडियम क्लोराइड नमक की मात्रा कम हो जाती है, तो इसमें से आपका पानी ऑप्शन नहीं है तो इसका हो जाएगा सोडियम क्लोराइड, इसका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किसे ब्लैक लेड कहा जाता है? ब्लैक लेड किसे कहा जाता है? तो यह ग्रेफाइट को कहा जाता है और ग्रेफाइट विद्युत का सुचालक होता है, याद रखिएगा दोस्तों। नेक्स्ट प्रश्न है कि रॉकेट के ईंधन में प्रयोग किया जाने वाला कृत्रिम रबर कौन सा होता है? तो रॉकेट के ईंधन में प्रयोग किया जाने वाला जो कृत्रिम रबर होता है उसका नाम है नियोप्रीन। क्या है? नियोप्रीन हो जाएगा इसका सही उत्तर। नेक्स्ट प्रश्न है कि सिक्के क्वाइंस बनाने में किस धातु का उपयोग होता है? तो क्वाइंस बनाने में किस धातु का प्रयोग करते हैं? तो यह करते हैं कॉपर का, सीयू का करते हैं, तांबा का। नेक्स्ट प्रश्न है कि निम्नलिखित में से मानव निर्मित तत्व कौन सा होता है? कौन सा है? प्लूटोनियम है कि थोरियम है कि यू दो सौ पैंतीस है कि रेडियम है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा प्लूटोनियम या एक मानव निर्मित तत्व है। नेक्स्ट प्रश्न है कि निम्नलिखित में किसमें सर्वाधिक नाइट्रोजन होता है? तो सर्वाधिक नाइट्रोजन यूरिया में होता है, कितना? छियालीस प्रतिशत होता है दोस्तों, याद रखिएगा, बहुत बढ़िया क्वेश्चन पूछता है।
नेक्स्ट प्रश्न है कि निम्न में कौन, निम्न में से कौन सी कृमि त्वचा को पार कर आंतों में प्रवेश कर जाती है? तो कौन सा कृमि जो है वह आंत त्वचा को पार करके आंतों में प्रवेश कर जाती है? तो उसका नाम है फीता कृमि, फीता कृमि। नेक्स्ट प्रश्न है कि आहार नाल सामान्यतः बड़ा किसका होता है? तो जो आहार नाल होता है ना वह शाकाहारियों का मांसाहारियों की अपेक्षा बड़ा होता है, याद रखिएगा। बहुत बार इसमें कंफ्यूजन होता है दोस्तों। नेक्स्ट प्रश्न है कि बीजों को किन परिस्थितियों में अच्छी तरह परिरक्षित किया जा सकता है, रखा जा सकता है? तो बीज को किन परिस्थितियों में अच्छी तरह परिरक्षित किया जा सकता है? तो यह ठंडे और शुष्क अवस्था में किया जा सकता है, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर ए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि रेशम कीट किस अवस्था में रेशम प्राप्त करता है? तो रेशम कीट जो होता है ना, किस अवस्था में रेशम प्राप्त करता है? तो यह प्राप्त करता है कोकुन अवस्था में, कोकुन अवस्था में। नेक्स्ट प्रश्न है कि निम्नलिखित में से आम का खाने योग्य भाग कौन सा होता है? तो आम का जो खाने योग्य भाग होता है उसको हम मध फल भीति बोलते हैं। जबकि अभी वर्तमान में लीची का समय चल रहा है, तो लीची का का है पूछ दे आपसे, तो लीची का एरिल भाग खाते हैं, एरिल। नेक्स्ट प्रश्न है कि संचित खदान की क्षति के लिए निम्नलिखित में से कौन सा सर्वाधिक कारक उत्तरदायी होता है? तो इसका जो सही उत्तर हो जाएगा अन्न में नमी की मात्रा। नेक्स्ट प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस पौधे में फूल नहीं होता है? तो किस पौधा में फूल नहीं होता है? तो इसका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, फर्न में जो होता है ना, फर्न में फूल नहीं पाया जाता है। नेक्स्ट प्रश्न है कि भैंसों की उत्तम नस्ल मुर्रा पाई जाती है। तो भैंसों की उत्तम नस्ल मुर्रा जो पाई जाती है किसमें पाई जाती है? तो यह पंजाब और हरियाणा के क्षेत्रों में पाई जाती है। नेक्स्ट प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किसके द्वारा मेरुरज्जु को सुरक्षा प्रदान की जाती है? किसके द्वारा मेरुरज्जु को सुरक्षा प्रदान की जाती है? तो यह किया जाता है कशेरुकी दंड के द्वारा। नेक्स्ट प्रश्न है कि शून्य प्रतिरोध वाले पदार्थ को क्या कहेंगे? जिसका शून्य प्रतिरोध होता है उसको क्या बोलेंगे? तो उसको अतिचालक बोले, अतिचालक। और अतिचालक की खोज केमरलिंग ओन्स के द्वारा किया गया था। नेक्स्ट प्रश्न है कि चंद्रमा के डार्क साइड पर उतरने वाला विश्व का पहला अंतरिक्ष यान कौन है? तो चंद्रमा के डार्क साइड पर उतरने वाला जो पहला अंतरिक्ष यान है वह चांग ई फोर है, चांग ई फोर है। और चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर पहला देश पहुंचने वाला भारत बन गया है, भी बात याद रखिएगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि विधि की आत्मा नामक पुस्तक की रचना किसने की है? विधि की आत्मा नामक पुस्तक की रचना किसके द्वारा की गई है? तो यह किया गया है मॉन्टेस्क्यू के द्वारा। मॉन्टेस्क्यू के द्वारा विधि की आत्मा नामक पुस्तक की रचना किया गया है। नेक्स्ट प्रश्न है कि विश्व के सबसे बड़े क्रिकेट स्टेडियम मोटेरा का नया नाम क्या रखा गया है? तो विश्व के सबसे बड़े क्रिकेट स्टेडियम मोटेरा का जो नया नाम रखा गया है वह रखा गया है नरेंद्र मोदी स्टेडियम।
नेक्स्ट प्रश्न है कि तुझसा मित्र सबको मिले, इस वाक्य में कौन सा निपात है? तुझसा मित्र सबको मिले, इसमें कौन सा निपात आपको बताना है? तो इसका हो जाएगा तुलनात्मक बोधक हो जाएगा, तुलना बोधक हो जाएगा, इसमें तुलना किया जा रहा है। तुझसा मित्र सबको मिले, इस वाक्य में तुलना बोधक निपात है। नेक्स्ट प्रश्न है कि आजकल मेरा स्वास्थ्य ठीक नहीं चल रहा है, कोष्टक में दिए गए शब्द के लिए शुद्ध शब्द का चयन करना है। नहीं, स्वास्थ्य इसमें दिया गया है, ये गलत दिया हुआ है, आपको इसमें से बताना है कि इसमें सही स्वास्थ्य कहाँ लिखा हुआ है। तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, स्वास्थ्य हो जाता है, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न है कि कस्तूरबा गांधी बहुत सात्विक जीवन जीती थी, कोष्टक में दिया गया है शब्द सात्विक का विपरीतार्थक शब्द आपको बताना है। सात्विक का विपरीतार्थक शब्द क्या हो जाएगा? तो यह हो जाएगा तामसिक। सात्विक का विपरीतार्थक शब्द तामसिक हो जाता है। नेक्स्ट प्रश्न है कि बाल्यावस्था और युवावस्था के बीच की अवस्था को क्या कहते हैं? तो बाल्यावस्था और युवावस्था के बीच को क्या बोलते हैं? तो यह किशोरा अवस्था बोलते हैं, किशोरा अवस्था बोलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है कि री ध्वनि का उच्चारण स्थान क्या है? री ध्वनि का उतारा, उच्चारण स्थान आपका मूर्धा हो जाएगा, लिटरेचर नाम मूर्धा हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ री हो जाएगा आपका, री का उच्चारण स्थान मूर्धा हो जाएगा, ठीक है। दोस्तों इंग्लिश भी आपको देखते चलना है, पांच ही इंग्लिश है। अगर दोस्तों आप अगर अभी से लेकर अगस्त महीने तक अगर सत्तर पचहत्तर सौ practice set बना लेते हैं तो आपका लगभग वही इंग्लिश पूछता है जो आपको भी याद हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। जो सेट वहाँ एग्जाम में आएगा आप अपने आप मार दीजिएगा, तीन या चार भी आपका इसमें से सही हो जाता है तो आपका हंड्रेड परसेंट बनेगा दोस्तों। इसमें कम से कम आपको सत्तर प्रतिशत परसेंट से सत्तर प्रतिशत, सत्तर परसेंट या सत्तर प्लस अंकों का आपको इसमें क्वेश्चन को सही करना है दोस्तों, तभी जाके इसमें आपका Bihar police में मेरिट बनेगा दोस्तों। नेक्स्ट प्रश्न है कि select the most appropriate synonym, यानी समानार्थी शब्द। सिनोनिम का मतलब होता है समानार्थी शब्द। यहाँ लिखा है चीयरने, चीयरलेस एंस, तो इसका आपको बताना है इसमें से कौन सा इसका सही उत्तर हो जाएगा। तो हो जाएगा ग्लोमी, इसका समानार्थी शब्द हो जाएगा ग्लोमी। नेक्स्ट प्रश्न है कि select the incorrectly spelled word, इसमें से बताना है इसमें से कौन सा गलत लिखा हुआ है, उसी को आपको बताना है। तो ये हो जाएगा डिजरिव हो जाएगा, डिजराइव हो जाएगा, ठीक है, इसका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा डिजराइव। नेक्स्ट प्रश्न है कि select the word that is the opposite in the meaning to the given word, यानी अपोजिट यानी विपरीतार्थक शब्द, यानी उल्टा शब्द बताना है। बेनिवोलेंट बताना है। बेनिवोलेंट का मतलब इसमें से आपको बताना है क्या होता है, तो बेनिवोलेंट का मतलब होता है मेलीवोलेंट, मेलीवोलेंट हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट कह रहा है कि choose the passive voice of the teacher beat the child, इसमें से आपको बताना है पैसिव वॉइस, यानी एक्टिव दिया हुआ है, पैसिव आपको बताना है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा the child was beaten by the teacher, the child was beaten by the teacher, इसका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि Bihan said to me what is your name, ये भी आपका बताना है passive. Bihan said to me what is your name, तो इसका जो सही उत्तर हो जाएगा कि Vihaan asked me what my name was, इसका सही उत्तर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है मैथ्स है, ठीक है दोस्तों। साइज 30 मीटर और 20 मीटर वाले एक आयताकार क्षेत्र में एक कोने में एक गाय 14 मीटर लंबी रस्सी से बांधी गई। ये दोस्तों बार बार यह क्वेश्चन पूछता ही पूछता है, यह डिटो वाला क्वेश्चन है दोस्तों। तो इसमें से आप बना लीजिए दोस्तों, दोस्त यह आयताकार आपका मैदान है, यहाँ 30 है और यह 20 है। आपसे कह रहे हैं कि एक कोना, कोई कोना एक ले लीजिए, वहाँ 14 मीटर की रस्सी से इसको बांधा। मान लीजिए कि ये पूरा 30 है तो यहाँ 14 आएगा, तो इसमें ऐसे आपका वृत्ताकार बांधा गया है। तो इसमें से क्या है, घास चढ़ सकती है उसमें बताना है। तो देखिए दोस्तों एक क्षेत्र अगर ऐसे ऐसे करेंगे तो चार क्षेत्र हो जाएगा दोस्तों, तो एक क्षेत्र, दो क्षेत्र, तीन और ये हो जाएगा चार क्षेत्र हो जाएगा, ठीक है। तो इसमें से आपको बताना है कि ये आपका चौदह है, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, वृत्त का त्रिज्या चौदह हो जाएगा। तो आपसे पूछ रहा है कि क्षेत्रफल कितना चढ़ सकता है, तो वृत्त का क्षेत्रफल पाई आर स्क्वायर होता है। तो पाई का मतलब बाईस बटा सात, आर का मतलब चौदह गुना चौदह। आप कह रहे हैं कि कितना जिसमें से वो क्षेत्र चढ़ सकती है, तो दोस्तों चार क्षेत्र में एक क्षेत्र चढ़ रहा है, नहीं एक बटा चार, काट दीजिए सात दूना चौदह और दो ये ग्यारह हो जाएगा। यहाँ करिएगा तो एक सौ चौवन मीटर स्क्वायर इसका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि एक चोर को एक पुलिसकर्मी 500 मीटर की दूरी पर रोक लेता है और पुलिसकर्मी जब चोर का पीछा करना शुरू करता है तो चोर भी दौड़ना शुरू करता है, और यह मानते हुए कि चोर की गति 10 किलोमीटर है, यानी पुलिस समझ रहा है, तो पुलिस पुलिसकर्मी 18 किलोमीटर प्रति कुछ बढ़ाएगा तभी तो चोर को पकड़ पाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर मान लीजिए कि इसमें दूरी है 500 मीटर, यहाँ पर पुलिस है और यहाँ पर थिप चोर है, ठीक है। तो पुलिस चोर आपका 10 से चल रहा है, पुलिस 18 से। अगर इसमें रेशियो में तोड़ते हैं तो 9 और 5 के हम लोग का अंतर यहाँ 4 आ रहा है और टोटल दूरी कितना पर रोक ले रहा है 500 पर, यानी एक का मान यहाँ आ जाएगा 125। तो आपसे पूछ रहा है कि पुलिसकर्मी को चोर तक पहुंचने तक चोर कितनी दूरी तय कर लेगा, यानी पुलिस यहाँ 5 है, 5 इसका रेशियो, तो 5 में 125 करेंगे नहीं 625 मीटर की दूरी वह तय कर लिया होगा चोर। नेक्स्ट प्रश्न है कि राजीव ने एक दिन एक किताब का तीन बटा आठ हिस्सा पढ़ता है, यानी देखिए इसमें से जो भी नीचे रहता है ना उसी को आप लोग टोटल मान लीजिएगा, तो यहाँ टोटल आपका 8 हो जाएगा, याद रखिएगा दोस्तों, ठीक है। इसमें से तीन बटा आठ हिस्सा पढ़ता है, फिर कह रहा है पढ़ा बाकी किताब का चार बटा पाँच, यानी तीन बटा आठ हिस्सा ही पढ़ा है और फिर बाकी तीन बटा आठ, आठ में से तीन पढ़े यानी बचा पाँच बटा आठ का चार बटा पाँच हिस्सा वह पढ़ता है, यानी आधा पढ़ता है, ठीक है, आधा। और अब कह रहा है कि किताब के पृष्ठ इतना बच गया, यानी शेष बच गया था, यहाँ पर शेष रखिएगा, शेष कितना बच रहा है, तो तीन बटा आठ है और एक बटा दो है। अब इसको रेशियो में बनाने के लिए क्या करेंगे, यहाँ भी आठ करेंगे, यहाँ भी आठ करेंगे, तो आठ खत्म हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा तीन रेशियो चार हो जाएगा, तीन रेशियो चार हो जाएगा। और टोटल कितना है हम लोग माने हैं आठ माने हैं, तो यहाँ से अंतर मेरा कितना है एक, तो यही एक का एक जो शेष बच रहा है अंतर उसका तीस है। तो आपसे पूछ रहा है कि टोटल आप माने थे आठ, तो आठ तिरका चौबीस, दो सौ चालीस का सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि बीस संख्याओं का औसत बारह है। बहुत आसान क्वेश्चन होता है ऐसा दोस्तों, बीस गुना बारह कर लेना है, बारह दूना चौबीस, दो सौ चालीस हो जाएगा। फिर कह रहा है कि ग्यारह संख्याओं का औसत बारह, बारह संख्याओं का औसत ग्यारह है, तो बारह गुना ग्यारह एक सौ बत्तीस हो जाएगा। और अगली सात संख्याओं का औसत इतना है, तो अंतिम क्या हो जाएगा दोस्तों, तो बारह सात उन्नीस, ये दोनों को गुना करके जोड़ लेना, इसमें से दो सौ चालीस में से घटा लेना है दोस्तों, इसका सही उत्तर हो जाएगा। इसका सही उत्तर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, अड़तीस आ जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि आठ व्यक्तियों के एक परिवार का औसत वजन एक केजी बढ़ जाता है जब साठ केजी के एक सदस्य के बदले एक व्यक्ति को शामिल किया जाता है। तो साठ केजी के एक बदले तो आठ में आठ एक बढ़ जा रहा है, तो दोस्तों आठ में आठ बढ़ जा रहा है साठ केजी के बदले में, तो मतलब आठ किलो बढ़ गया तो अड़सठ केजी का आया होगा तब, तो इसका क्या हो जाएगा अड़सठ, इसका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है क्या यदि एक समीकरण दिया हुआ है, यह है सिक्स एक्स माइनस वाई ग्यारह वाई बराबर प्लस ग्यारह बराबर जीरो, इधर दिया है पंद्रह एक्स प्लस के वाई माइनस नौ बराबर जीरो का कोई हल संभव नहीं है। तो दोस्तों आप जानते हैं कि ए वन बटा ए टू बराबर बी वन बटा बी टू अब बराबर नहीं है सी वन बटा सी टू, यही होता है कोई हल संभव नहीं है का सूत्र। तो दोस्तों इसमें से आपका छः बटा पंद्रह हो जाएगा एक, और एक हो जाएगा माइनस ग्यारह बटा के, तो छः बटा पंद्रह है तो यहाँ से करेंगे तो माइनस साढ़े सत्ताईस इसका सही उत्तर हो जाएगा, माइनस साढ़े सत्ताईस, पचपन बटा दो आता है। एक प्रश्न है कि आठ सौ रुपया है, पाँच प्रतिशत चक्रवृद्धि ब्याज की दर से कितने में आठ सौ बिरासी हो जाएगा दोस्तों। तो इसमें देख लेना है दोस्तों, कुछ नहीं है, आठ सौ बिरासी हो जा रहा है, आठ सौ बिरासी बटा आठ सौ का यहाँ निकाल देना है, तो देख लीजिए चार सौ इकतालीस हो जाएगा और यह चार सौ हो जाएगा, यानी इक्कीस बटा बीस हो जा रहा है। इक्कीस बटा बीस कब दो साल में होता है, तो इसका ऑप्शन नंबर दो वर्ष इसका सही उत्तर हो जाएगा। चलिए देखते हैं इसका ऑप्शन, इसका दो साल सही उत्तर हो जाएगा, दो साल। नेक्स्ट प्रश्न है, एक सौ मीटर और एक सौ बीस मीटर लंबी दो रेलगाड़ियां क्रमशः अठारह मीटर प्रति सेकंड और पंद्रह मीटर प्रति सेकंड की चाल से एक दूसरे की तरफ चलती है, तो एक दूसरे की तरफ चल रही है तो कितना हो जाएगा दो सौ बीस मीटर हो जाएगा, और दूरी चाल जुड़ गया तो अठारह पंद्रह, अठारह और पंद्रह तैंतीस भाग देंगे तो छः दशमलव छः सात इसका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, यदि समचतुर्भुज की एक भुजा तथा ए, उसके एक विकर्ण की माप दस सेंटीमीटर और सोलह सेंटीमीटर है, दोस्तों यह समचतुर्भुज है, कह रहा है कि आपका उस दस दस सेंटीमीटर इसका टोटल हो जाएगा, भुजा का माप, विकर्ण एक सोलह है तो दोस्तों ये आठ हो जाएगा अगर आठ मान लेते हैं तो। जैसे दोस्त देखिए दोस्तों यहाँ पर एक त्रिभुज बन गया तो ट्रिपलेट याद करिए, छः आठ दस तो एक छः हो जाएगा, ये भी छः हो जाएगा, ठीक है, छः छः बारह। तो आपसे पूछ रहा है कि क्षेत्रफल, तो एक बटा दो गुना विकर्णों का गुणनफल तो हो जाएगा आठ आठ सोलह गुना छः छः बारह, दो से काटिए आठ, बारह आठ छियानवे, इसका ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि एक समचतुर्भुज त्रिभुज की एक भुजा दिया हुआ तो उसकी ऊंचाई आपसे ज्ञात करना है, तो ऊंचाई का फॉर्मूला होता है रूट थ्री बाई टू गुना भुजा, तो छः रूट तीन बटा हो जाएगा, तो दो से तीन काट दीजिए, तीन से रूट तीन में गुना करेंगे तो तीन, और तीन तीन नौ, इसका सही उत्तर हो जाएगा नौ सेंटीमीटर। और समचतुर्भुज का क्षेत्रफल रूट थ्री बाई फोर गुना भुजा स्क्वायर होता है, और सीधे अगर ऊंचाई ज्ञात करना तो ऊंचाई का formula root three by two और गुना भुजा याद रखिएगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि अंग्रेजी वर्णमाला में अक्षर पी, तो अंग्रेजी वर्णमाला में अक्षर पी जो होता है सोलह नंबर पर होता है, उसके दाईं और पांचवा, तो जैसे है उधर बढ़ना है, तो सोलह में पाँच जोड़ेंगे तो इक्कीस, यानी ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ई हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि संतानवे नंबर प्रश्न कह रहा है कि शब्द दिया हुआ है अंग्रेजी वर्णमाला के अनुसार आपको देखना है, कह रहा है कि बोरिंगली, तो आपसे देखना है दोस्तों, इसको देखने का एक बहुत आसान तरीका होता है, जहां से दी आपसे शुरू करना है वहीं से शुरू करना है। देखिए दोस्तों बी है तो B C D F G H I J नहीं हो रहा है, O P Q R O P Q R S T U V नहीं हो रहा है, R S T U V L ये भी नहीं हुआ, आई जे के एल, देखिए आई और आई और एल में एक बन गया तो एक, ठीक है। और देखिए जी एच आई जे ये भी नहीं बना, तो अब इधर से नहीं बना तो इधर से देखेंगे, वाई का बाद क्या होता है जेड, तो Y Z G Y Y Z का बाद A B C D E F ये भी नहीं बना, एल एल एम एन, तो एल एल एम एन एक ये भी बन गया, तो एक और जोड़ दीजिए, दो हो गया। अब पूछ रहा है यहाँ देख लिए L M N O P Q R ये भी नहीं बना, जी से चलिए जी एच आई आई बन गया, एक और तीन हो गया जी एच आई। चलिए अब एन से N O P Q R नहीं, आई से आई जे के भी नहीं, आर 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 क्या होता है अठारह, एस टी ये भी नहीं बना, तो यानी एक दो तीन, ऑप्शन नंबर ए होगा, ऑप्शन नंबर इसका हो जाएगा सी हो जाएगा, संतानवे का सी हो जाएगा, तीन इसका बनेगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि यदि शब्द फ्रैक्शन को प्रत्येक व्यंजन को बाएं से दाएं वर्णानुक्रम में सजाएं और फिर सभी स्वरों को बाएं से दाएं सजाना है तो दाएं छोर से पांचवा अक्षर कौन हो जाएगा। देखिए दोस्तों, तो व्यंजन को बाएं वर्ण वर्णाक्रम क्रम सजाना है, तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आपसे पहले सबसे पहले क्या हो जाएगा, सी तीन होता है, एफ छः होता है, ठीक है, एन आर टी, ठीक है, एक दो तीन चार पाँच, F C F, C F हो गया, एन हो गया, आर हो गया, टी हो गया। अब कह रहा है कि सभी स्वर को एक साथ है, तो ए आई ओ, तो पांचवा एक दो तीन चार पाँच, आर इसका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, आर इसका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि यदि पिंजरे को रॉकेट कहा जाता है, इसमें से जब भी आपसे कहे कि सबसे लास्ट वाला को पकड़िएगा कि लास्ट देखना है कि क्या क्वेश्चन आपसे पूछा कि पृथ्वी को, पृथ्वी क्या है, तो देखिए दोस्तों पृथ्वी को यहाँ क्या कहा जाता है, जहां भी पृथ्वी आपको दिखाई दे, पृथ्वी ग्रह को हवाई जहाज कहा जाता है। तो पृथ्वी क्या है, तो पृथ्वी एक ग्रह है, तो ग्रह को हवाई जहाज कहा जा रहा है, तो इसका ऑप्शन नंबर बी इसका हवाई जहाज हो जाएगा सही उत्तर। नेक्स्ट प्रश्न है कि सभी कीट सजीव है, सभी कीट जो है ना, कीट याद रखिएगा, सभी कीट जो है सजीव है, सजीव मान लीजिए, और सभी तितलियां कीट है, तो इसमें सभी तितलियां कीट मान लीजिए, तितलियां हो गया। तो आपसे पूछ रहा है कि सभी तितलियां सजीव है, तो सभी तितलियां सजीव है, सही है। सभी कीट तितलियां है, तो सभी कीट तितलियां है। जब सभी तितलियां कीट है तो सभी में सभी का केस नहीं होगा, सभी में कुछ का केस होता। अगर यहाँ पूछता कि सभी ए, कुछ कीट तितलियां है तो होता, लेकिन पूछ रहा है कि सभी कीट तितलियां हैं तो ये नहीं होगा, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर ए इसका केवल निष्कर्ष एक इसका सही उत्तर हो जाएगा, एक निष्कर्ष इसका सही उत्तर हो जाएगा। तो दोस्तों आप लोग कमेंट में बताइएगा कि आप लोग को इसमें कितना नंबर आया और कितना नंबर आपको आ रहा है, करो कमेंट पर, कमेंट बॉक्स में जरूर इसको बताइएगा दोस्तों। और वीडियो अच्छा लगा होगा, लगा होगा तो जि-, जितना हो सके दोस्तों का शेयर करिएगा, और वीडियो अगर चैनल पर नए होंगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है दोस्तों। चलिए दोस्तों।